हेलो वल स्वागत आप सभी का प्रभात ट्रेडिंग सर्विस में दोस्तों हम फिर से ले गए आपके लिए कौर स्टॉक अनालिस वीडियो फो टोमॉरो डैट मींस 15 फेवरी 2019 तो वीडियो स्टार्ट करें दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो अधिया से बड़ी अनालिस मिले तो मेरे चैनल को स्ट्काइब कीजिए और मैं आपके लिए एक से बहतरीन से बहतरीन स्टॉक अनालिस वीडियो लाते रहूंगा तो जो मैं कल के लिए जो स्टॉक लाया हूं वो है सिमेंस का ठीक है जोस्तों सिमेंस तीस मिनिट के और आवरली चार्ट पे एक रेक्ट्रेंगल फॉर्मिशन कर रहा है ठीक है तो जैसा कि जो हमारा रेक्ट्रेंगल जो हमारा सिमेट्रिकल ट्रेंगल का जो थेओरी है जो मैं अपने स्ट्रेंट्स लोग को बताता हूं ट्रेनिंग में तो उसके अकॉर्डिंग आप देख स है फाइनली इसने अपनी रेंज छोटी कर ली है ठीक है और अब क्या कहते हैं अब सीमेंस के पास दो ऑप्षिन है जो फर्स्ट ऑप्षिन है कि अगर माल लीजिए सीमेंस कल कोई भी 30 मिनट के केंडिल सीमेंस में अगर 987 के उपर क्लोज हो जाती है तो आप सीमेंस को सीमेंस को शॉट सेल कर सकते है 970 की टागेट के लिए ठीक है जोस्तो तो डेली चार्ट मेरे को एक बहुत बढ़िया चीज दिख रही है मैं आपको शो कर देता हूं ठीक है अब देख सकते हैं जहां पर सीमेंस है अभी ठीक है एक बार एक बार यहां पर दो बार तीन बार ठीक है जो तो तीन बार सीमेंस ने अहां पर अपना सपोर्ट लिया है ठीक है हम और फाइनली आप देख सकते हैं कि सीमेंस वहीं पर आके अब जहां पर दो वारत ने सपोर्ट लिया है सीमेंस वहीं पर आ गया है तो आप देख सकते हैं कि यह 981 का लेवल काफी क्रूशल होगा जैसे कि मैंने अपने ट्रेंगल में भी बताया कि 981 के नीचे आप सेल कर सक सकते हैं कोई भी 30 मेंटे के केंडल को हो तो तो आप देख सकते हैं कि अगर 981 के ऊपर है सीमेंस तो इसमें थोड़ा मोमेंटम स्ट्रॉंग होगा मतलब बाइंग थोड़ा जादा आएगा लेकिन मान लीजे इसके नीचे कोई भी डेली केंडल निकलता है 980 के नीचे कोई केंडल को होता है देली गा तो सीमेंस में 960 और 955 के टागेट देखने को मिल सकते हैं कुछ आने वाले हफ्तों के लिए ठीक है दुस्तों तो लेवल्स को रिस्पेक्ट करिएगा कल के रेट में तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए आप सबको गुड नाइट कर जय हिंद